हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, NPS के आर्किटेक्चर में एक कड़ी होती है जिसको बोलते हैं हम लोग nodal office. तो आज के वीडियो में हम लोग पहले जान लेंगे कि nodal office कौन होते हैं और दूसरा जानेंगे कि आप अपने नियर डियर में nodal office को कैसे search कर सकते हैं। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं कुंवर जयंत सिंह आपके अपने चैनल financekeypathshala में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर हम फाइनेंस की नॉलेज लेकर Financial Freedom की ओर अपने कदम आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आपसे रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की पाठशाला। Welcome again दोस्तों। पहले हम जान लेते हैं कि nodal office होते कौन है। प्रिंसिपल अकाउंट ऑफिस पहला हो गया, दूसरा आपका हो गया पे एंड अकाउंट ऑफिस, भुगतान एवं लेखा कार्यालय, और तीसरा हो गया ड्राइविंग एंड डिसबर्सिंग ऑफिस, जिसे कहते हैं हम आहरण एवं वितरण कार्यालय। तो आपके जो DDO, driving and disbursing office है, ये आप, मैं अपने एग्जांपल में ले लूँ कि मेरे यहाँ ड्राइविंग एंड डिसबर्सिंग ऑफिस कौन है, तो है वित्त एवं लेखा अधिकारी, फाइनेंस एंड अकाउंट ऑफिसर। तो यहाँ पर इनसे जो बेसिक education डिपार्टमेंट के काम होते हैं NPS से संबंधित, तो सीधा कांटेक्ट यहाँ पर होता है। मैक्सिमम जितने भी गवर्नमेंट एम्प्लाई हैं उनके यहाँ डीडीओ से ही फर्स्ट कांटेक्ट होता है। प्राइवेट सेक्टर के हैं या ऑल सिटीजन ऑफ इंडिया हैं, तो इनके अकाउंट जो ओपन होते हैं ये पीएओ के थ्रू ओपन होते हैं। और ये पीएओ जो होते हैं आपके पे एंड अकाउंट ऑफिस, ये आपके ज़्यादातर बैंक होते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं कि कैसे हम अपने नियर में पीएओ को search करें, तो चलिए आज हम चलते हैं, इन्हें सीधा search करते हैं। और बहुत ही आसान प्रोसेस है। मैं इसे लैपटॉप पे करूँगा, आप इसे अपने मोबाइल पर भी कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्रोम को ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर अब हमें search कर लेना है NPSCRA। इंटर कर दिया मैंने। यहाँ पर जो पहली वेबसाइट दिख रही है N P S C R A dot N S D L dot C O dot in, इसी पर हम क्लिक कर लेंगे और आगे बढ़ते हैं। अभी वेबसाइट ओपन हो सबसे नीचे चलिए आएगा, नीचे चलिए आएगा। यहाँ पर स्क्रॉल बार की सहायता से मैं सबसे नीचे चला आता हूँ और यहाँ पर आपको सबसे नीचे दिखेगा find your nearest PoP-SP, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। अब देखिए यहाँ पर हम आ चुके हैं, लिखा हुआ है PoP-SP लोकेशंस। तो यहाँ इन्होंने थोड़ी जानकारी दी कि गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि NPS सभी जो भी नागरिक है भारत के उन्हें भी ये सुविधा दी जाए। तो 1 मई 2009 को ये अनाउंस किया गया था। और यहाँ पर आप अपना परमानेंट रिटायरमेंट account open कर सकते हैं।
तो यहाँ पर NPS की सर्विस प्रोवाइड करने के लिए जो इंश्योरेंस कंपनियाँ या आपके बैंक चुने गए उन्हें कहा गया Point of Presence POP, और उनकी जो ब्रांचेज होती हैं उन्हें हम कहते हैं PoP Service Provider. तो इनको हम शॉर्ट में समझते हैं PoP-SP। तो यहाँ पर PoP डिटेल्स है, PoP-SP डिटेल्स है। तो हम फिलहाल चलते हैं सीधा कि हमें सर्च कैसे करना है। यहाँ पर मैंने एक स्टेट चुन लिया, अपना होम स्टेट चुनूंगा उत्तर प्रदेश। ज़िला आप कोई भी चुन सकते हैं। ध्यान रखना है कि बहुत बार जो ज़िले होते हैं उनसे मिलते जुलते नाम लास्ट में होते हैं, तो हम एक ही ज़िले में एक ही नाम में अगर सर्च करते हैं तो नहीं मिलता है। जैसे अंबेडकर नगर देखिए यहाँ पर दो नाम से दिख रहा है, एक अंबेडकर नगर में स्पेस है और दूसरे में नहीं है। इसका मतलब है कि दोनों में कुछ रजिस्टर होंगे जिन्होंने स्पेस वाला अंबेडकर नगर यूज किया होगा, जिन्होंने बिना स्पेस के। चलिए हम इसे दिखा भी देते हैं। ये स्पेस के साथ अंबेडकर नगर है और देखिए ये यहाँ पर आ चुके हैं सारे। यहाँ पर जो प्राइ-, प्राइवेट बैंक हैं, Axis bank limited, Akbarpur Ambedkar Nagar, Vijaya bank Akbarpur Ambedkar Nagar, तो इस तरह से इलाहाबाद बैंक। तो कुछ के यहाँ पर चेंज भी हुए होंगे, जैसे इलाहाबाद बैंक है तो इसका कुछ नंबर चेंज हुआ होगा क्योंकि अब इस समय इंडियन बैंक हो चुका है। तो यहाँ पर नया जो रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर लिख दिया है two one zero seven one seven six seven, तो ये नया रजिस्ट्रेशन नंबर हो गया क्योंकि इनका पहले जो था वो था यहाँ पर five triple zero four three five. तो ये नंबर भी चेंज होते गए। तो ये PoP है और PoP के रजिस्ट्रेशन नंबर हैं। तो ये भी, अ, जो बैंक बाद में मर्ज हुए नए बैंकों में उनके रजिस्ट्रेशन नंबर चेंज हो चुके हैं। तो यहाँ पर बहुत से बैंक, मैक्सिमम बैंक यहाँ पर भी कवर हैं। अब एक बार मैं देख लेता हूँ कि अंबेडकर नगर के नाम से जो दूसरा है उसमें कितने कौन से PoP-SP शो कर रहे हैं। तो यहाँ पर इसको हम ले लेते हैं और तो यहाँ पर देखिए सिर्फ एक दिख रहा है। इन्होंने जो अंबेडकर नगर की स्पेलिंग लिखी थी वहाँ पर स्पेस नहीं दिया था, इसलिए यहाँ पर इनका अलग से शो कर रहा है। तो इस तरह से आप अपने स्टेट का, अ, यहाँ पर सर्च कर सकते हैं कि आपके स्टेट में कौन है और वहाँ पर जाके आप डिस्ट्रिक्ट भी चूज कर सकते हैं। लेकिन ये आप मान के चलिए कि मैक्सिमम जितने भी बैंक हैं सारे PoP और एसपी होते ही हैं। अगर यहाँ पर आप PoP-SP पे क्लिक करेंगे तो ये एक फार यहाँ पर आपको एक्सेल शीट में डाउनलोड होगा। देखिए यहाँ पर ये डाउनलोड हो रहा है और P O, PoP-SP details में ये जिप फोल्डर में।
मैं आपको ओपन करके भी दिखा देता हूँ कि इसमें क्या डाउनलोड हुआ है। तो यहाँ पर वो भी PoP हैं जो प्राइवेट कंपनियाँ हैं, जैसे रेलिगेयर ब्रोकिंग लिमिटेड है, अरिहंत कैपिटल मार्केट लिमिटेड। तो इस, ये सब स्टॉक मार्केट की कंपनियाँ मुझे लगती हैं शायद। और ये सब यहाँ पर पेंशन फंड कंपनी भी हैं, जैसे HDFC pension fund management company limited. तो इनके थ्रू भी आप अपना NPS account open कर सकते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने अपना नंबर, एड्रेस सब कुछ यहाँ पर डिटेल दिया हुआ है। अब देखते हैं PoP-SP में कौन है। तो ये जिप फोल्डर में इसको पहले अनजिप करेंगे, तो इसे हम ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर इन्होंने कुछ PoP-SP के नाम दिए हैं, जैसे State Bank, Alankit assignments limited, Canara bank. तो ये सभी PoP-SP के डिटेल्स हैं। देखिए यहाँ पे इन्होंने ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर भी दिए हुए हैं। तो फिलहाल ये काफ़ी बड़ी लिस्ट है और इसमें सारे बैंक जो हम लोग एक एक सर्च कर रहे थे, शायद यहाँ पर पूरी लिस्ट उपलब्ध है। लगभग यहाँ पर पचास लास्ट में हमने अंतिम ओपन किया हुआ था, चौरासी हज़ार नौ सौ पंचानवे PoP-SP यहाँ पर रजिस्टर्ड हैं। और चलिए हम शुरुआत करते हैं पहले से। तो पहले नंबर पर भी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का नाम है। तो जितने PoP-SP हैं सारे एक्सेल सीट में ही आपको इस पर मिल जाएंगे। इसे मैं क्लोज कर लेता हूँ।
तो देखा दोस्तों कितना आसान है PAO को सर्च करना। मेरे पास बहुत बार comment में आए कि हम nodal office को कैसे पता करें, तो मुझे लग रहा था कि इस पर एक वीडियो लानी ज़रूर चाहिए। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि मैं आपकी इस वीडियो से मदद कर पाया हूँगा। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगती है तो इसे लाइक करके अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। अगर आपको इस वीडियो से संबंधित, चैनल से संबंधित कोई डाउट है तो comment बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। मुझसे दोस्तों फ्यूचर में आप किसी टॉपिक्स पे वीडियो चाहते हैं तो उसे भी comment बॉक्स में ज़रूर लिख दीजिएगा। मेरे साथ फाइनेंशियल फ्रीडम की जर्नी में बने रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों मैं इस चैनल पर फाइनेंस से संबंधित डिफरेंट टॉपिक्स पर हेल्पफुल कंटेंट लाता रहता हूं, तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में ऐसी इन्फॉर्मेशन और नॉलेज के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।